Hello friend, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी का एनालिसिस फॉर टुमारो। तो यहाँ जो है तो निफ्टी ने आज फिर से सरप्राइज किया। हमने अच्छा खासा गैप डाउन ओपनिंग देखा पाँच सौ के अराउंड, और वहाँ से थोड़ा सा रिकवरी आके फिर से हमने लगभग चार सौ पचास के अराउंड लो देखा इंट्राडे, और हम क्लोज हुए सोलह हज़ार छः सौ पचास के अराउंड, लगभग एक सौ पचास पॉइंट लॉस के साथ, लगभग वन परसेंट नीचे। तो यहाँ बहुत ही दिक्कत भरी बात है। जैसे मैंने कहा था कि वोलेटिलिटी बहुत हाई रहेगी, और जिस तरह से आज हमने विक्स को लगभग थर्टी के ऊपर क्रॉस किया था, वो भी एक दिक्कत भरी बात रह सकती है। तो यहाँ ट्रेड करना इतना आसान नहीं हुआ, और वो स्टॉप लॉस आपके ट्रिगर होने के चांसेस लगभग ninety two ninety five percent है। इसीलिए मेरा सजेशन रहेगा कि जो छोटे ट्रेडर है उन्हें सिर्फ वेट एंड वॉच की सलाह रहेगी। जो प्रोफेशनल ट्रेडर है उन्हें उन्होंने ही इस मार्केट में ट्रेड करना चाहिए, और वो भी बहुत ही कम क्वांटिटी के साथ। तो चलो देखते हैं अभी निफ्टी क्या कर सकता है। तो चलो देखते हैं उसके चार्ट और उसका टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। तो वीकली चार्ट पे जो है तो एक ब्लू कैंडल बन रही है। यहाँ वीकली बेसिस पे हम अभी भी जो है तो नेगेटिव में ट्रेड कर रहे हैं, लगभग ग्यारह पॉइंट नीचे, मगर हम लो से काफ़ी ऊपर आ चुके हैं और यहाँ एक ब्लू कैंडल बन रही है। तो ये एक अर्ली बाउंस बैक का साइन रहता है, और ये बाउंस बैक आ सकता है, अगर आता है तो सत्रह हज़ार दो सौ पचास तक। मगर यहाँ दिक्कत है टू हंड्रेड डेज एवरेज का, जो हम देखेंगे डेली चार्ट पे। मगर यहाँ डाउन साइड पे भी बहुत अच्छे सपोर्ट है निफ्टी के लिए, जो है पिवट पॉइंट और लगभग फिफ्टी वीक का एवरेज जो है सोलह हज़ार चार सौ पचास। तो अगर हम सोलह हज़ार चार सौ पचास के नीचे स्लिप होते हैं तो हम मार्केट में जो है तो सेलिंग बहुत एक्सेंचुएटेड होते देखेंगे, शार्प सेलिंग देखेंगे, और मोमेंटम पकड़ेगा मार्केट नीचे की तरफ, जो लेकर जा सकता है मार्केट को, निफ्टी को लगभग पंद्रह हज़ार नौ सौ से लेकर पंद्रह हज़ार तीन सौ तीन सौ पचास के लेवल की तरफ। और यहाँ जो है तो आप देख सकते हैं कि मीडियम टर्म टारगेट फिर पंद्रह हज़ार और उसके नीचे के भी हो सकते हैं। तो यहाँ दोनों तरफ की पॉसिबिलिटी है। अभी जो कैंडल बन रही है इसके इसके आधार पर मुझे लगता है कि एक बाउंस बैक आ सकता है, मगर वो फेल भी हो सकता है, क्योंकि न्यूज़ फ्लो न्यूज़ फ्लो कैसा रहता है मार्केट में उस पर वो डिपेंड करेगा। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हो कि निफ्टी जो है तो ब्लूइश कैंडल बना रही है। ब्लूइश कैंडल जो है तो एक्चुअली नेगेटिव है, मगर जहां ओपन हुए थे उसके ऊपर ही क्लोज हो रहे हैं। तो मार्केट ट्राई कर रहा है ऊपर आने की, मगर सेलिंग का प्रेशर इतना है और जो बायर्स है वो गायब है मार्केट से, तो उसके वजह से जो है तो शायद मार्केट गिव अप कर दे। और ऊपर जो है तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जो है सोलह हज़ार सात सौ पचास, जो है टू हंड्रेड डेज का एवरेज निफ्टी फ्यूचर का। जब तक ये क्रॉस नहीं करता वो उसके ऊपर शॉर्ट कवरिंग रैली बिल्डअप ही नहीं होगी।
तो आपको सलाह रहेगी अगर आपको लॉन्ग करना है तो आपको वॉच करना है सोलह हज़ार सात सौ पचास से लेकर आठ सौ का लेवल, उसके ऊपर जाता है मार्केट तो ही लॉन्ग कीजिए, वो भी स्टॉप लॉस के साथ आपका टारगेट रहेगा उस ट्रेड के लिए सत्रह हज़ार दो सौ पचास। यहाँ रिस्क वेरी हाई रहेगी, तो इसमें हर एक ट्रेड में आपके स्टॉप लॉस जाने के ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है। तो इसलिए कम क्वांटिटी में ट्रेड करें, जहाँ दो तीन लॉट में करते हो तो वहाँ एक ही लॉट में काम कीजिए या फिर ऑप्शन में काम कीजिए। और यहाँ आपको हो सकता है कि दोनों तरफ लॉसेस लेने पड़ सकते हैं ड्यू टू हाई वोलेटिलिटी, तो इतना आसान नहीं होगा। या फिर सिर्फ वेट एंड वॉच कीजिए, मार्केट को देखिए और मज़ा लीजिए। जब मार्केट अच्छे खासा स्टेबल हो जाएगा उसके बाद में भी आप मार्केट में ट्रेड करने आ सकते हो। अगर मार्केट जो है तो सोलह हज़ार सात सौ पचास का लेवल क्रॉस नहीं कर पाता है, उसके नीचे सस्टेन करता है, तो हम जो है तो मार्केट में एक अच्छा खासा स्लम्प आते हुए देखेंगे जो मार्केट को लेकर जाएगा सोलह हज़ार तीन सौ पचास, पंद्रह हज़ार नौ सौ और पंद्रह हज़ार तीन सौ पचास के। और ये जो टारगेट रहेंगे ये इस महीने के लिए वैलिड रहेंगे। तो मार्च का महीना जो है तो बहुत ही वोलेटाइल हो सकता है, दोनों तरफ के मूव आ सकते हैं, मगर जब तक मार्केट सोलह हज़ार सात सौ पचास के नीचे है यहाँ जो है तो हम बेरिश रहना पसंद करेंगे। अभी देखते हैं आवरली चार्ट पे कुछ ट्रेड सेटअप बनता है क्या। तो यहाँ जो है तो यहाँ एक शॉर्ट का सेटअप बन रहा है, मगर इसमें भी स्टॉप लॉस जाने की बहुत संभावना है। तो अगर आपको फॉलो करना है तो स्टॉप लॉस के साथ फॉलो कर सकते हो इस, इस ट्रेड को। आपको जो है तो शॉर्ट जाना है सत्रह हज़ार सात सौ पचास के अराउंड, आपका स्टॉप लॉस रहेगा पचास पॉइंट का, सत्रह सोलह हज़ार सात सौ पचास के अराउंड शॉर्ट जाना है। आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा सोलह हज़ार आठ सौ का, और नीचे जो है तो सोलह हज़ार तीन सौ और सोलह हज़ार दो सौ पचास ये टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं एक दो दिनों में। तो यहाँ जो मार्केट जो दिखा रहा है तो बेरिश साइड के ही ट्रेड बन रहे हैं मार्केट में। तो यहाँ आपको शॉर्ट जाना है, आपको शॉर्ट जाना है सत्रह सोलह हज़ार सात सौ पचास के अराउंड, स्टॉप लॉस सिर्फ पचास पॉइंट का रखना है और जो टारगेट बनेंगे वो सोलह हज़ार तीन सौ से लेकर सोलह हज़ार दो सौ पचास के बनेंगे। जब तक मार्केट हम जो टू हंड्रेड डेज के एवरेज है उसको क्रॉस नहीं कर पाते हैं तब तक मार्केट जो है तो बहुत ही बेरिश रहेगा। और आज का जो मूव था ये फिर से फ्रेश सेलिंग के साइन थे। तो कल देखना है कि मार्केट कहाँ तक बाउंस बैक करता है और कहाँ से जो है तो रिवर्सल दे देता है। तो यहाँ थोड़ा सा दिक्कत भरी बात रहने वाली है ट्रेडर्स के लिए, और दोनों तरफ आपको वोलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। मोस्टली हम जब तक मार्केट टू हंड्रेड डेज के नीचे है तब तक मोस्ट ऑफ the time हमें नीचे के ही टारगेट देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि क्रूड अभी जो है तो जो क्रूड के टारगेट थे वो अच्छे हो चुके हैं इस साल के, और अभी हम एट थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड ट्रेड कर रहे हैं। अगर ये टेन थाउजेंड को क्रॉस कर लेता है तो बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लेशन इन्फ्लेमेशन इन्फ्लेशन हो जाएगा मार्केट में <clears throat> वो अपने मार्केट में और वर्ल्ड वाइड भी, तो उसके वजह से बहुत ही दिक्कत हो सकती है पूरे ही वर्ल्ड को। और उसमें जो है तो इक्विटी मार्केट जो है तो पीछे जाएंगे और जो इन्वेस्टर हैं उनका जो कॉन्फिडेंस है वो शेकआउट हो जाएगा और उसकी वजह से हम जो है तो अच्छा खासा सेल ऑफ देख सकते हैं मार्केट में। तो यहाँ सोलह हज़ार सात सौ पचास के नीचे आपको बेरिश रहना है मार्केट में, उसके ऊपर जो है तो आप एक बाउंस बैक एक्सपेक्ट कर सकते हो जो लेकर जाएगा निफ्टी को सत्रह हज़ार दो सौ पचास की तरफ। ऑप्शन ट्रेडर जो है तो सोलह हज़ार सात सौ पचास पे आता है, तो वहाँ आप in the money put option लेकर चल सकते हो with a strict stop loss of fifty point. तो वो जो आठ सौ का मैंने स्टॉप लॉस बोला, तो अगर फ्यूचर अगर आठ सौ को क्रॉस कर देता है तो उस ऑप्शन में जो भी लॉस होगा वो लेकर निकल जाना पड़ेगा। अगर निफ्टी जो है तो दो सौ पचास तीन सौ पे आता है तो उस ऑप्शन में आपको लगभग साठ सत्तर परसेंट रिटर्न देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ से अगर मार्केट बेरिश हो गया तो उसके बाद मार्केट को पता चल जाएगा कि यहाँ से हमें नीचे ही जाना है, तो विक्स जो है तो थोड़ा सा कूल ऑफ हो जाएगा, तो उसकी वजह से प्रीमियम जो है तो डिके होने लगेंगे, आपको प्रीमियम का उतना फायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि मार्केट को पता चल जाएगा कि अभी हमें नीचे ही जाना है और विक्स भी थोड़ा सा उसके वजह से कूल ऑफ हो जाएगा, तो ऑप्शन के प्रीमियम गिर सकते हैं। हमें जो है तो उसमें भी दिक्कत आ सकती है, उसमें जो है तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा डीपर रखना पड़ता है due to time value decay. तो ये रहा मेरा व्यू। हम सोलह हज़ार सात सौ पचास के नीचे बेरिश रहेंगे, उसके ऊपर ही हम एक बाउंस बैक एक्सपेक्ट करेंगे, मगर यहाँ वॉलेटिलिटी वेरी हाई रहेगी और स्टॉप लॉस जाने की चांसेस है ninety to ninety five percent. तो जो रिस्क ले सकते हैं उन जिनका रिस्क प्रोफाइल है वैसा वही ट्रेड कीजिए, बाकी जो लोग हैं वो सिर्फ वेट एंड वॉच कीजिए। एक बार मार्केट थोड़ा सा स्टेबल हो गया, एक बार डायरेक्शन ले ली, फिर उसके बाद में आप जो है तो मार्केट में ट्रेड करने आ सकते हो। तो I hope so कि जो एनालिसिस है ये कल आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी आपको अगर मेरा प्रीमियम सब सर्विस ज्वाइन करना है तो उसका डिस्क्रिप्शन में आपको सब लिंक्स मिल जाएंगे। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.